नमस्कार, बात करेंगे अपनी अगली वीडियो की, जहां हम वास्तु की बात कर रहे थे। देखिए, आज हम शादीशुदा ज़िंदगी की बात कर रहे हैं। शादीशुदा ज़िंदगी को खूबसूरत बनाने के लिए दक्षिण पश्चिम में ही शादीशुदा कपल का बेडरूम होना चाहिए। यहाँ मैं बात कर रही हूँ नवविवाहित जोड़े की, जिनकी कुछ साल हुए हैं शादी को, उनकी बात कर रही हूँ। अगर मम्मी पापा की बात की जाए, घर के बुजुर्गों की बात की जाए, तो उनका बेडरूम कहीं और होना चाहिए, वो मैं आपको दिशा बताऊंगी। लेकिन दक्षिण पश्चिम में अगर आपका बेडरूम है और आप नवविवाहित है, अभी अभी आपका विवाह हुआ है, तो आपकी शादीशुदा ज़िंदगी, रोमांटिक लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। पति हमेशा पत्नी के पीछे पीछे रहेगा। लेकिन अगर साउथ ईस्ट में, दक्षिण पूर्व में अगर आपका बेडरूम है तो पति पत्नी में झगड़ा रहेगा, इवन ये तलाक का भी कारण बन सकता है। और तू तू मैं मैं रहने के साथ आपकी सेक्स लाइफ भी पूरी तरह से खराब हो जाएगी, आपकी रोमांटिक लाइफ पूरी तरह से खराब हो जाएगी। इसलिए दिशाओं का ध्यान पूरा रखें। बेडरूम में कभी भी किसी बुजुर्ग की तस्वीर नहीं होनी चाहिए, जो पितरों की तस्वीर होती है वो नहीं होनी चाहिए, किसी गुरु की तस्वीर नहीं होनी चाहिए। बेडरूम साफ सुथरा होना चाहिए, उसमें थोड़ा सा रेड कलर का इस्तेमाल होना चाहिए, फ्रेश फ्लावर्स होने चाहिए और बेडरूम में कपूर लैंप ज़रूर जलाना चाहिए। लेकिन वहीं पर अगर बात करें घर के बुजुर्गों की, तो उनको रहने के लिए सबसे अच्छा और उत्तम कमरा कौन सा है जिससे उनकी बच्चों के साथ बने प्लस उनकी तबीयत सही रहे, तो वो है नॉर्थ ईस्ट। अगर नॉर्थ ईस्ट में और नॉर्थ ईस्ट में अगर आप घर के बुजुर्गों को रखते हैं, कमरा देते हैं, तो वो बिल्कुल ज्ञान के दाता होते हैं। नॉर्थ से ना हमेशा कुछ सीखने को मिलता है, कुछ करने को मिलता है, तो वो ज्ञान के दाता होते हैं। हमेशा आपको ज्ञान देंगे, कुछ अच्छी बातें बताएंगे, आपका जीवन खूबसूरत करेंगे और आपके रिश्ते उनके साथ मधुर रहेंगे, आप उनका ध्यान रखेंगे। नॉर्थ ईस्ट का ही वो कोना है जो पढ़ाई के लिए बेहद उत्तम है। अगर आपका बच्चा पढ़ना चाहता है और पढ़ाई में बहुत अच्छा है लेकिन कर नहीं पा रहा कुछ भी, तो सबसे पहले बिस्तर पर बैठ के पढ़ाना उसे बंद करवाइए। नॉर्थ ईस्ट की तरफ उसकी स्टडी टेबल रखिए। स्टडी टेबल पे एजुकेशन टावर अभी तक नहीं रखा तो मंगाकर उस एजुकेशन टावर को ज़रूर रखिए। क्रिस्टल बॉल्स अपने पूरे घर में लगाइए अगर आपको लगता है कहीं पर भी किसी भी तरह का कोई भी वास्तु दोष है, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। नॉर्थ ईस्ट से पूरी तरह से ऑक्सीजन मिलती है और बच्चे का पढ़ाई में मन लगता है, उसे नींद नहीं आती। और इसीलिए नॉर्थ ईस्ट में मैंने आपको बोला कि बड़े बुजुर्गों का कमरा होना चाहिए, क्योंकि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है ना, एनर्जीज कम होती हैं, हमारे घर में ऑक्सीजन की कमी होती है। नॉर्थ ईस्ट से आपको पूरी तरह से ऑक्सीजन मिलती है। ऑक्सीजन पूरी तरह से मिलेगी तो होगा क्या, आप खुश रहेंगे, मस्त रहेंगे, बिंदास रहेंगे और एक अलग सी ऊर्जा को महसूस करेंगे। इसलिए बच्चों की स्टडी रूम और बड़े बुजुर्गों का नॉर्थ ईस्ट में कमरा सबसे उत्तम है।